नमस्ते। रीड अ बुक में हमारी अगली किताब है रविंद्रनाथ Tagore की Iccha poorti। सुबल चंद्र अपने नटखट पुत्र सुशील की हरकतों से परेशान हो गया था। एक शनिवार के दिन भूगोल की परीक्षा से बचने के लिए सुशील विद्यालय नहीं जाना चाहता था। उसकी इच्छा श्रीमान बोस के घर जाकर शाम की आतिशबाजी देखने की थी। सुशील ने पेट दर्द का बहाना बनाया। सुबल ने अपने पुत्र की शरारत को समझ लिया। उसने काढ़ा बनाकर सुशील को ज़बरदस्ती पिलाया। फिर कमरे में सुशील को बंद कर वह सोचने लगा, एक बार यदि मैं पुनः छोटा हो जाऊँ तो मैं अपना सारा समय पढ़ने में लगाऊँगा। इधर कमरे में बंद सुशील अपनी शरारत बेकार हो जाने के कारण परेशान था। वह सोचने लगा कि काश वह अपने पिता की उम्र का हो जाता तो अपने मन की कर पाता। उधर से जाती हुई इच्छा पूर्णा देवी ने दोनों की इच्छाओं को सुना और उन्हें पूरा कर दिया। अगली सुबह उठने पर सुबल ने स्वयं को एक बालक के रूप में पाया और सुशील दाढ़ी मूछों के साथ बड़ा हो चुका था। किंतु अब बड़े होने पर उसकी मस्ती करने की इच्छा ही नहीं हो रही थी। कल तक तो आराम से वो पेड़ पर चढ़ जाता था, पर आज चढ़ ही नहीं पा रहा था। बिस्तर से उछलकर उसने बाहर निकलना चाहा तो हड्डियाँ खड़खड़ा उठी। उसके बड़े रूप को देखकर उसके मित्र डरकर भाग खड़े हुए। इधर सुबल बालक तो बन गया था, पर वह पढ़ना तथा विद्यालय जाना नहीं चाहता था। जब वह अपने मित्रों से बातचीत करने गया, तब उन्होंने उसे भगा दिया। पिता और पुत्र दोनों को ही बहुत मुश्किल होने लगी। वह बहुत परेशान हो गए अपने इस बदले हुए रूप से। परेशान होकर एक दिन सुबल और सुशील ने फिर से पहले जैसा बनने की इच्छा प्रकट करी। जिस इच्छा पूर्णा देवी ने उनकी इच्छा पूरी की थी, वह सब देख रही थी। वह मुस्कुराई और स्वयं प्रकट होकर कहा, तुम्हारी इच्छा पूरी होगी। कल सुबह सोकर उठने पर तुम फिर से पहले की ही तरह हो जाओगे। अगले दिन सुबल एक बड़े की तरह उठा और सुशील ने स्वयं को फिर से बालक के रूप में पाया। जीवन फिर से पहले की तरह चलने लगा था। तो ये थी हमारी कहानी Iccha poorti।